सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग ये कथा सुनेंगे जो कि महाभारत काल की है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से सुने। कथा बड़ी ही धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। तो चलिए कथा को सुनते हैं, क्योंकि ध्यान से सुनने पे कथा समझ में आता है और कथा का आनंद भी आता है। दिन बीतते देर नहीं लगती। ऐसा मालूम होता है कि सुख के दिन तो इतने जल्दी बीतते हैं कि जान ही नहीं पड़ता कि कब बीत गए। इसी प्रकार दुख के दिन भी बीत जाते हैं, परंतु ऐसा जान पड़ता है कि वे जल्दी नहीं बीत रहे हैं। जब दैवी संपत्ति वाले लोग सुखी होते हैं, तब आसुरी संपत्ति के मन में स्वाभाविक ही द्वेष होता है। तनिक सा निमित्त पा जाने पर वे उनके महान शत्रु हो जाते हैं। दैवी संपत्ति वालों के मन में किसी के प्रति द्वेष नहीं होता। वे किसी का अनिष्ट नहीं करना चाहते। यही कारण है कि पहले बाधा विघ्न पड़ने पर भी उनका सुख अस्थाई होता है और आसुरी संपत्ति वाले कभी सुखी हो ही नहीं सकते। वे कभी-कभी सुखी से मालूम पड़ते हैं, परंतु वास्तव में उनके हृदय में अशांति की ज्वाला धधकती रहती है। दैवी संपत्ति वाले कल्प भर का स्वर्गीय सुख क्षण भर की भांति बिता देते हैं और आसुरी संपत्ति वाले अपने नरक को अपरिमित काल तक भोगते रहते हैं। उनके लिए वह थोड़ा सा समय बहुत लंबा हो जाता है। पांडवों का यज्ञ निर्विघ्न समाप्त हुआ। उन्होंने उस यज्ञ के द्वारा बड़ी ही पवित्रता और शांति के साथ भगवान की पूजा की। उनके मन में किसी के प्रति ईर्ष्या द्वेष नहीं था। यहाँ तक कि दुर्योधन आदि को भी उस यज्ञ में बड़ा ऊँचा और सम्मान का पद दिया गया। परंतु दुर्योधन आदि के मन में यह सब देखकर प्रसन्नता नहीं हुई। उसके हृदय की जलन और भी बढ़ गई। वे गुटबंदी करके सोचने लगे कि किस प्रकार पांडवों की संपत्ति हड़प ली जाए। शकुनी की सलाह से जुआ खेलना निश्चय हुआ और धृतराष्ट्र से बलात् अनुमति लेकर उन्होंने पांडवों को बुलवाया। जुआ हुआ। शकुनी की चाल से पांडव न केवल अपनी धन संपत्ति ही हार गए, बल्कि अपने आप को और अपनी धर्म पत्नी को हार गए। उनके हार जाने पर भी कौरवों को संतोष नहीं हुआ। उन्होंने रजस्वला द्रौपदी को भरी सभा में नग्न करने की चेष्टा की। भगवान की कृपा से उसकी रक्षा हुई। उस समय वहाँ का वायुमंडल इतना दूषित हो गया था कि द्रौपदी के बार बार पूछने पर भी किसी ने उनके प्रश्नों का उत्तर नहीं दिया। कई ने अपने मुँह फेर लिए और भीष्म ने भी कुछ स्पष्ट उत्तर न देकर युधिष्ठिर पर ही टाल दिया। प्रश्न यह होता कि भीष्म जैसे धर्मज्ञ और धर्मात्मा पुरुष भी द्रौपदी के प्रश्नों का उत्तर क्यों नहीं दिया? विचारने पर मालूम होता है कि उन दिनों की परिस्थिति बड़ी विषम थी। पांडव दूर रहते थे, भीष्म कौरवों के साथ ही रहते थे। दुर्योधन ही उनके भोजन आदि की व्यवस्था करता था। उनके अशुद्ध अन्न के भोजन से और अशुद्ध सहवास से भीष्म पितामह की बुद्धि भी कुछ प्रभावित हो गई थी, जिससे विचारने की चेष्टा करने पर भी भीष्म द्रौपदी के गूढ़ प्रश्न का निर्णय नहीं कर सके। इसके संबंध में एक किंवदंती है, पता नहीं यह कथा किसी पुराण में आई है या नहीं, गुरुजनों से सुनी गई है अवश्य। जब भीष्म पितामह शरशय्या पर पड़े हुए थे और धर्मराज युधिष्ठिर उनसे अनेकों प्रकार के धर्म, कर्म, उपासना, ज्ञान के तत्व सुन रहे थे, तब एक बार एकाएक द्रौपदी हंस पड़ी। भीष्म पितामह ने द्रौपदी को हंसते हुए देखकर पूछा, बेटी, तुम अकारण हंस नहीं सकती, बताओ इस समय हंसने का क्या कारण है? द्रौपदी ने कुछ संकोच के साथ अपने मन की बात कह दी। उसने कहा, दादाजी, जब मैं भरी सभा में निर्वस्त्र की जा रही थी, अर्थात नग्न की जा रही थी, और आपसे पूछ रही थी कि इस संबंध में धर्म संगत बात क्या है, जुए में अपने को हारे हुए धर्मराज मुझे हारने का अधिकार रखते हैं या नहीं? तब तो आपने कह दिया कि मेरी बुद्धि इसका ठीक ठीक निर्णय नहीं कर रही है। युधिष्ठिर जो कहे वही ठीक है, परंतु आज आप धर्मराज को धर्म तत्व का उपदेश कर रहे हैं। यही देखकर मुझे हँसी आ गई। भीष्म पितामह ने कहा, बेटी, उस समय कौरवों के संग और उनके दूषित अन्न के कारण मेरी बुद्धि दूषित एवं धर्माधर्म के नियमों से असमर्थ हो गई थी। अब बाणों के लगने से मेरा दूषित रक्त निकल गया और बुद्धि पवित्र हो गई। इस समय मुझे धर्म के रहस्य स्पष्ट दिख रहे हैं। चाहे भीष्म पितामह की बुद्धि दूषित हुई हो या न हुई हो, इस किंवदंती से इतनी शिक्षा तो मिलती ही है कि दूषित वायुमंडल और दूषित मनोवृत्ति वाले लोगों का प्रभाव बड़े ऊँचे पुरुषों पर भी पड़ सकता है। भीष्म ने चाहे जानबूझ करके ही वैसा अभिनय किया हो और अपने ऊपर कुछ लांछन स्वीकार करके भी हम लोगों को इस दोष से मुक्त रहने को प्रेरित किया हो, क्योंकि महापुरुषों की प्रत्येक चेष्टा लोगों के कल्याण के लिए ही हुआ करती है। इतना सब होने पर भी भीष्म पितामह का हृदय पांडवों के ही पक्ष में था। इस बात का प्रमाण महाभारत में स्थान स्थान पर मिलता है। पहली बार के जुए में तो धृतराष्ट्र ने द्रौपदी को पुनः सारी संपत्ति दे दी थी। पांडवों को मुक्त कर दिया, परंतु दूसरी बार के जुए में पांडवों के लिए बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास तय रहा। उन्होंने वन में जाकर बड़ी तपस्या की। अर्जुन ने पशु पात अस्त्र प्राप्त किया। तेरहवें वर्ष का अज्ञातवास रूप बदल कर उन्होंने विराट नगर में बिताया। एक प्रकार से अज्ञातवास एक वर्ष बीत जाने पर कौरवों को बड़ी चिंता हुई कि आजकल पांडव कहाँ हैं, उन्हें किस प्रकार नष्ट किया जाए, भ्रष्ट किया जाए। गुप्तचरों ने जाकर खोजा और जवाब दिया कि उनका पता कहीं नहीं चला, अब वे जीवित नहीं हैं, ऐसा जान पड़ता है। दुर्योधन ने दुःशासन, कर्ण और द्रोणाचार्य की सहायता ली। उन लोगों ने कहा कि पता ला या पता लगाना चाहिए। भीष्म ने द्रोणाचार्य के कथन की पुष्टि की और कहा कि पांडव श्री कृष्ण के अनुगामी हैं, सदाचार का पालन करते हैं, उनके नाश की तो संभावना ही नहीं है। उनका पता लगाने का उपाय मैं बताता हूँ। दूसरे लोगों ने युधिष्ठिर के अज्ञात होकर रहने का जो कारण बताया है वह मुझे ठीक नहीं जचता। पांडव लोग जिस नगर या देश में होंगे वहाँ के राजा का अमंगल नहीं हो सकता। वहाँ के लोग दानी, मधुर बोलने वाले, मर्यादा की रक्षा करने वाले, जितेंद्री, सत्यवादी और अपने धर्म पर अनुराग रखने वाले होंगे।
वहाँ वेद की ध्वनि सुनाई पड़ती होगी। अनेकों यज्ञ होते होंगे। ठीक समय पर वर्षा होती होगी। पृथ्वी अन्न से हरी भरी और भय रहित होगी। अन्न में बड़ा स्वाद होगा, फल स्वास्थ्यकर होगा, शीतल, मंद और सुगंधित हवा चलती होगी। कोई किसी का विरोध नहीं करता होगा। गाँवें बलिष्ठ होगी। वहाँ के द्विज अपने धर्म के पालन में लगे होंगे। वहाँ की प्रजा में पारस्परिक प्रेम होगा। कोई असमय में मरता नहीं होगा। लोगों की आतिथ्य सत्कार में रुचि होगी। वहाँ की प्रजा उत्साहपूर्ण होगी। युधिष्ठिर में सत्य, धैर्य, दाननिष्ठा, शांति, क्षमा, लोकलज्जा, शोभा, कीर्ति, महानुभावता, दया, सरलता आदि सद्गुण सर्वदा वर्तमान है। वे जहाँ रहते हैं, वहीं इन गुणों का विस्तार हो जाता है। वे विद्वान एवं महात्मा हैं। वे कहीं वेश बदलकर रहते होंगे। मैं इससे अधिक कुछ नहीं कह सकता। यदि उन्हें ढूंढना ही है तो ऐसे लक्षण युक्त स्थान में ही तलाश करो। भीष्म के इस वचनों से स्पष्ट हो जाता है कि उनकी युधिष्ठिर आदि के संबंध में कैसी धारणा है। वे दुर्योधन के पास रहते हुए भी हृदय से युधिष्ठिर पर ही आस्था रखते हैं और समय समय पर युधिष्ठिर की ही प्रशंसा किया करते हैं। सुशर्मा की सलाह से कौरवों ने मत्स्य देश के राजा विराट पर चढ़ाई कर दी। उन दिनों पांडव वेश बदलकर वहीं रहते थे।
महाराज विराट सुशर्मा से युद्ध करने के लिए एक दिशा में गए हुए थे। दूसरी दिशा से कौरवों ने आक्रमण किया। अवसर देखकर अर्जुन प्रकट हो गए। यह बात कौरवों से भी छिपी न रही। लोगों में यह चर्चा होने लगी कि अज्ञातवास का वर्ष पूरा होने के पहले ही अर्जुन प्रकट हो गए हैं, इसलिए इन्हें फिर बारह वर्ष का वनवास भोगना पड़ेगा। द्रोणाचार्य के पूछने पर भीष्म पितामह ने कहा, आचार्य, काल चक्र के बहुत से छोटे बड़े अंश होते हैं, जैसे काष्ठ, कला, मुहूर्त, दिन, पक्ष, मास, ग्रह, नक्षत्र, ऋतु और वर्षा या ऋतु और वर्ष। समय की घटती बढ़ती और नक्षत्र मंडल की गति के उलट फेर से हर पांचवें वर्ष दो महीने बढ़ते हैं। उन मलमासों को जोड़कर आज तेरह वर्ष पूरे होकर पाँच महीना छह दिन अधिक हो गए। पांडवों की प्रतिज्ञा पूरी हो चुकी है, इसी से अर्जुन तुम्हारे सामने प्रकट हुए हैं। पांचों पांडव विशेष करके युधिष्ठिर धर्म और अर्थ का तत्व जानते हैं। उन लोगों से धार्मिक अपराध की तो संभावना ही नहीं है। वे निर्लोभ हैं। उन्होंने कठोर साधना की है। वे अधर्म करके राज्य पाना नहीं चाहते। धर्म के बंधन में बंधे रहने के कारण ही अब तक उन्होंने अपना पराक्रम नहीं दिखाया। वे हंसते हंसते मृत्यु के मुंह में जाना स्वीकार कर सकते हैं, परंतु असत्य के मार्ग में जाना स्वीकार नहीं कर सकते। वे अपना हक लेकर छोड़ेंगे। इंद्र भी उनका हिस्सा नहीं दबा सकते। अब हमें उनके साथ युद्ध करना होगा। उस दिन अर्जुन के सामने कोई ठहर न सका। कौरव हार कर हस्तिनापुर लौट गए।
भीष्म पितामह को कौरवों के हारने की तनिक भी चिंता न हुई। वे पांडवों के सकुशल मिल जाने से बहुत ही प्रसन्न थे। वे हृदय से चाह रहे थे कि बिना युद्ध के पांडवों का राज्य उन्हें मिल जाए और कौरव पांडव दोनों ही सुखी हों। परंतु वे भगवान की इच्छा की प्रतीक्षा कर रहे थे। वे जानते थे और विश्वास रखते थे कि भगवान जो करेंगे अच्छा ही करेंगे। इसी विश्वास पर निश्चिंत रहकर वे भगवान के भजन में लगे रहते थे। पांडव प्रकट हुए। विराट की पुत्री उत्तरा के साथ अभिमन्यु का विवाह हुआ। विवाह के अवसर पर देश देश के मित्र राजा उपस्थित हुए। श्री कृष्ण बलराम भी आए। पांडवों को उसका राज्य प्राप्त हो जाए, इसके लिए लोगों का विचार विनिमय हुआ। यह तय रहा कि पहले नम्रता से ही उनसे कहा जाए। यदि इतने पर भी वे पांडवों का हक नहीं देते हैं तो युद्ध किया जाए। धृतराष्ट्र ने पांडवों के पास संजय को भेजा और बिना कुछ दिए संधि हो जाए इसकी चेष्टा की। संजय वहाँ से लौट कर आए। उन्होंने पांडवों के उत्साह का वर्णन किया और बतलाया कि उनसे युद्ध न करना ही अच्छा है। इस विषय पर कौरवों की सभा में विचार होने लगा। सबसे पहले भीष्म पितामह ने बड़े स्पष्ट शब्दों में यह बात कही कि दुर्योधन, पांडवों को जीतना तुम्हारे वश की बात नहीं है। जिस पक्ष में श्री कृष्ण और अर्जुन हैं, उसको कोई परास्त नहीं कर सकता। श्री कृष्ण और अर्जुन साक्षात Nar-Narayan है। यह बात केवल मैं ही नहीं कह रहा हूँ, सभी देवता और ऋषि इस बात को जानते हैं। एक समय ब्रह्मा की सभा लगी हुई थी। उसमें बृहस्पति, शुक्राचार्य, सप्तर्षि, इंद्र, अग्नि, वायु, वसु, आदि देवता, सिद्ध, साध्य, गंधर्व सब यथास्थान बैठे हुए थे। उसी समय Nar-Narayan भी उधर से निकले। उनके तेजस्वी मुखमंडल और प्रभावशाली शरीर को देखकर सब लोग विस्मचकित हो गए। वे दोनों ब्रह्मा की सभा में ठहरे भी नहीं, आगे चले गए। बृहस्पति ने ब्रह्मा से पूछा, भगवान, ये कौन है जो आपकी उपासना किए बिना आगे बढ़े जा रहे हैं? ब्रह्मा ने कहा, ये अपने प्रभाव से तीनों लोकों को प्रकाशित करने वाले Nar-Narayan हैं। इनके द्वारा सारे संसार में आनंद और शांति का विस्तार हो रहा है। ये असुरों को मारने के लिए एक भगवान के ही दो लीला विग्रह हैं। इसलिए दुर्योधन श्री कृष्ण और अर्जुन को जीतने का विचार ठीक नहीं है। भीष्म पितामह ने आगे कहा, उन दिनों दैत्य और देवताओं का युद्ध चल रहा था। देवता लोग भयभीत थे। वे Nar-Narayan के पास गए। उन्होंने उनकी स्तुति की और वर मांगा। Nar-Narayan ने कहा, इंद्र, तुम्हारी जो इच्छा हो मांग लो। तब उन्होंने युद्ध में सहायता मांगी। Nar-Narayan की सहायता से इंद्र विजयी हुए और दैत्य हार गए। Nar-Narayan ने अनेकों बार दैत्यों को परास्त किया है। वही नर अर्जुन और वही नारायण श्री कृष्ण है। मैं यह बात अपनी ओर से नहीं कह रहा हूँ। वेदज्ञ नारद मुनि ने मुझसे यह बात कही है। उन्हें संसार का कोई वीर हरा नहीं सकता। दुर्योधन, अभी तुम मेरी बात नहीं सुन रहे हो, परंतु जब तुम शंख चक्र गदा पद्मधारी भगवान श्री कृष्ण को और गांडीव धनुषधारी अर्जुन को एक रथ पर बैठे देखोगे, तब तुम्हें मेरे वचनों का स्मरण होगा।
मेरी बात नहीं मानोगे तो निसंदेह कुरुवंशियों का सर्वनाश हो जाएगा। मैंने तुमसे बड़े रहस्य की बात कही है। इतने पर भी यदि तुम मेरा कहा न सुनोगे और परशुराम के शाप से कलंकित हीन जाति सूत पुत्र कर्ण और पाप बुद्धि शकुनी एवं दुशासन की सलाह मानोगे तो यही समझना चाहिए कि तुम्हारी बुद्धि धर्म और अर्थ दोनों से ही भ्रष्ट हो गई है। भीष्म पितामह की बात सुनकर कर्ण तमक उठा। उसने कहा, पितामह, अब ऐसी बात कभी मत कहिएगा। मैंने क्षत्रिय धर्म स्वीकार किया है। दुर्योधन को क्षत्रिय धर्म पालन करने की सलाह देता हूँ। मुझमें निंदा करने योग्य कोई दोष या दुराचार नहीं है। मैं दुर्योधन को प्रसन्न करने के लिए युद्ध में अर्जुन को मारूँगा। अब उससे मेल नहीं हो सकता। चाहे जैसा होगा, मैं दुर्योधन को प्रसन्न करूँगा। भीष्म पितामह ने कर्ण की बात सुनकर धृतराष्ट्र से कहा, धृतराष्ट्र, कर्ण अपने मुँह से कई बार अपनी बड़ाई करता है कि मैं पांडवों को मारूँगा, परंतु मैं दोनों को बलबला जा, क्या है? बलबला जानता हूँ। ये पांडवों के सोलहवें अंश के बराबर भी नहीं है। इसके कारण तुम्हारे दुष्ट पुत्रों पर बड़ी भारी विपत्ति आने वाली है। तो इस एपिसोड में आज के लिए इतना ही। फिर किसी एपिसोड में हम लोग मिलेंगे जिसमें जानेंगे आगे क्या हुआ। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।